Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसे कोविड-19 लेकर आया हूं। अगर आप किसी भी बोर्ड के क्लास 10 या क्लास 12 की तैयारी कर रहे हैं इंग्लिश का, तो आपसे आपसे ये ऐसे के रूप में पूछा जा सकता है, निबंध के रूप में पूछा जा सकता है कोविड-19 Pandemic के बारे में। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप इसको ईजी वे में लिख देंगे। तो इसमें इतने सारे इंफॉर्मेशन को मैंने कलेक्ट करने की कोशिश की है, इंक्लूड करने की कोशिश की है। सिर्फ आप इसको लिख देंगे तो अधिक से अधिक मार्क्स एग्जाम में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग पहले समझते हैं COVID-19 pandemic. COVID-19 pandemic means होता है महामारी। ओके, तो यहाँ मैंने तीन जो है पैराग्राफ में लिखने की कोशिश किया है। फर्स्ट वन इंट्रोडक्शन है, और सेकेंड वन Symptoms है, और थर्ड वन है Preventions of Covid-19। Okay, तो चलिए समझते हैं पहले वन बाय वन करके paragraph wise. COVID-19 means, COVID-19 का मतलब होता है, अर्थ होता है को, को stands for corona, को for corona, V I for virus, D for disease. Okay, और यानी कह सकते हैं कि कोविड जो है, कोविड स्टैंड्स जो है कोरोना होता है, और कोविड को फॉर और V I for virus, D for disease. Okay, corona virus is commonly, commonly called COVID-19. Uh, को, uh, जो है Corona Virus को कॉमनली uh, कहा जाता है, कोविड-19 के रूप में जाना जाता है, कोविड-19 कहा जाता है। Okay, it is an infectious disease, ये एक संक्रामक रोग है। It is very small in size, ये बहुत ही uh, जो है स्मॉल है साइज में, बट मोस्ट डेंजरस, लेकिन बहुत ही uh, खतरनाक एंड हार्मफुल है और, uh, और हानिकारक है। It was first identified in in thirty first December 2019 in Wuhan, a city of China. Okay, ये पहली बार आइडेंटिफाइड किया गया था। आ, आ, कब किया गया था? थर्टी फर्स्ट दिसंबर में, यानी 31 दिसंबर 2019 को वुहान एक जगह का नाम, एक सिटी का नाम है जो चाइना में है। ओके, तो वहां पहले फर्स्ट टाइम जो है आइडेंटिफाई किया गया। अगर हम लोग इंडिया की बात करेंगे तो 27, ओके, 27 जनवरी में, ओके, जनवरी, 27 जनवरी 2020 में केरला में जो है पाया गया था, केरला इंडिया, याद रखेंगे इसको आप Note डाउन कर लेंगे। ओके, तो 27 यानी 27 जनवरी 2020 को केरला में एक फीमेल को हुआ था। फीमेल, फीमेल जो है पेशेंट थी और उस, उसको जो है सोर थ्रोट हुआ था। सोर थ्रोट कहा जाता है, आ, गले में खराश था, sore throat, okay, sore throat, आ, गले में खराश था, ओके, और उसके बाद इसमें ड्राई कफ पाया गया था, ड्राई कफ, तो इसको आप Note डाउन कर लेंगे, ड्राई कफ। तो इंडिया में पहली बार जो है 27 जनवरी 2020 में केरला में एक फीमेल को हुआ था, यानी Corona Virus जो है एक फीमेल में पाया गया था। और उसमें तकलीफ क्या थी, सोर थ्रोट था, गले में खराश थी, यानी गला में दर्द होता था, ओके, गले में दर्द होता था और यहाँ ड्राई कफ था, ओके, सूखी खांसी हुआ करता था। तो वहाँ यह जो है आइडेंटिफाई जो है इंडिया में किया गया। तो नेक्स्ट देखेंगे, इट वाज फर्स्ट आइडेंटिफाइड जो हो गया यहाँ पे वुहान सिटी में चाइना में किया गया, but now it has spread, लेकिन अब जो है ये स्प्रेड हो चुका है, okay, throughout the world, पूरी दुनिया में लगभग 200 कंट्री से अधिक अफेक्टेड है। About 200 countries are affected by this corona virus. Okay, it spreads throughout contact. ये कैसे फैलता है? ये फैलता है throughout contact, through contact, contact से uh, यानी संपर्क में आने से, फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, यानी पर्सन टू पर्सन जब कोई व्यक्ति जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति से मिलता है, अगर वो, अगर वो संक्रामक, संक्रमित है, यानी अगर वो अफेक्टेड है Corona Virus से, तो वो पर्सन टू पर्सन जो है ये स्पीड होता है, फैलता है। Okay, it is a very pestilent disease, ये बहुत ही पेस्टिलेंट मीन्स होता है जानलेवा बीमारी है, जिसको होता है, इसमें रिकवर भी होता है, देखेंगे हम लोग आगे। About 55 lakhs people have been killed by this corona virus in all over the world. Okay, तो लगभग जो है लगभग 55 लाख जो है पीपल uh, को जो है uh, मारे गए हैं इस क्रूएल कोरोना के वायरस के uh, कारण। ओके, क्रूएल मीन्स होता है निर्दयी, निर्दयी वायरस है, ये किसी को भी जब लगता है तो वो उसके लिए खतरनाक हो जाता है। तो लगभग 55 लाख लोग मारे जा चुके हैं इस दुनिया में इस Corona Virus के द्वारा। ओके, इन, इन मार्च 2020, मार्च 2020 में the World Health Organization W H O, okay, has declared, यानी आप कह सकते हैं कि 2000, जो है मार्च 2020 में W H O World Health Organization ने घोषणा कर चुका है, यानी किया है, has declared the COVID nineteen, COVID nineteen को आउटब्रेक Pandemic, एक प्रकोप बता, बताया है, एक Pandemic है, एक महामारी है, ये पर्सन टू पर्सन स्पीड होता है, फैलता है। It is spreading very fast day by day, और ये आज भी लगातार कंटिन्यू है, ये लगातार बढ़ रहा है, बहुत ही फास्ट जो है, जो है Corona Virus बढ़ रहा है पूरी दुनिया में, all over the world, throughout the world कर सकते हैं। अब इसके लक्षण की बात करते हैं, सिम्टम, सेकेंड पैराग्राफ में। तो हम लोगों ने लिखा, देखा कि इसमें जो है इंट्रोडक्शन, अगर परिचय की बात आती है तो कहाँ से आता आया, ये आया, ओके, Corona Virus, और क्या Corona Virus का मतलब होता है। अब हम लोग सिम्टम देखेंगे, कैसे समझेंगे कि ये पेशेंट जो है विक्टिम है Corona Virus से। तो COVID nineteen affects different people in different way. COVID nineteen जो है अफेक्ट करता है, प्रभावित करता है डिफरेंट पीपल को डिफरेंट वे में करता है। Some people do not have Have any symptoms. कुछ कुछ जो है लोगों को तो कुछ कुछ पेशेंट को, कुछ कुछ लोगों को तो किसी भी तरह का सिम्टम भी नहीं होता है और वो Corona Virus से विक्टिम हो जाता है, शिकार हो जाता है। A large number of patient have been recovered, यहाँ पे रिकवर्ड है, वी ई आर डी छूटा हुआ है, याद रखें, आप नोट डाउन कर लेंगे। A large number of patient have been recovered, तो बहुत सारे लोग जो हैं जो है रिकवर भी हो चुके हैं इसमें। ओके, विदाउट हॉस्पिटलाइजेशन, बिना हॉस्पिटलाइजेशन के, के कारण ही जो है बिना हॉस्पिटल हॉस्पिटलाइजेशन होने के बावजूद वो जो है क्या हो चुके हैं, रिकवर हो चुके हैं, यानी हॉस्पिटल तक नहीं गए हैं और रिकवर हो चुके हैं। But the most commonly symptom of corona virus, लेकिन जो मोस्ट कॉमनली जो सिम्टम है, लक्षण है Corona Virus का, और फीवर, ये फीवर है, ओके, बुखार आएगा, कफ यानी खांसी होगी, ओके, टायर्डनेस यानी इसमें थकावट आएगा, लॉस ऑफ टेस्ट जो है स्वाद का जो है टेस्ट जो है लॉस होगा, और स्मेल और जो है सूंघने की जो है जो क्षमता होती है उसमें भी जो है कमी आएगी, गिरावट आएगी। डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग और जो है कठिनाई होगी, सांस लेने में कठिनाई होगी, चेस्ट पेन, सीना में दर्द होगा, ओके, हेडेक, सर में दर्द होगा, सोर थ्रोट यानी गले में थरास होगा, यानी गले में आप कह सकते हैं कि गले में पीड़ा होगा, दर्द होगा, ओके, तो एटसेट्रा एंड the like कह सकते हैं। ये हो गया हमारा सिम्टम। अब इसको जो है Prevention of Covid-19, prevention क्या होगा, अगर अगर जो है कोरोना से अगर कोई जो है पेशेंट अगर उस विक्टिम हो जाता है Corona Virus से, तो उसमें प्रिवेंशन क्या करना चाहिए या उससे बचने के, प्रिवेंशन कह सकते हैं कि बचने के, Covid-19 से कैसे बचा जा सकता है। तो मैंने आपके लिए जो है दो चार पॉइंट जो है लिखा है। Wear a mask in public public place every time, याद आप जो है note down one by one कर लेंगे। Wear a mask in public place every time, हर समय पब्लिक प्लेस में जहां पे लोग लोगों की भीड़ होती है, गैदरिंग होती है, क्राउड होता है, तो वैसे जगह पर जो है हमेशा एक मास्क अपन है, ओके। अब जब घर में रहते होंगे तो अब घर में जो है आपको नहीं लगाना, ओके। नेक्स्ट देखेंगे मेंटेन ए सेफ डिस्टेंस, और जितना जो है Covid-19 जो हमारा बताता है, आ, ओके, ये रूल जो बताता है, तो इसमें जो है इसमें आपको जो है मेंटेन करना होगा क्या, किसको, सेफ डिस्टेंस के हम सेफ डिस्टेंस में रहेंगे, दूरी अपना बनाए रखेंगे, तो इससे बचा जा सकता है, प्रिवेंशन हो सकता है, okay. Get vaccination, vaccine Covid-19, और जो है अभी सरकार जो द्वारा जो है Covid-19 का वैक्सीन भी आ गया मार्केट में, तो आप जैसे वैक्सीन की जरूरत होती है, जब it's when it comes your turn, okay, turn your time, okay, जब आपकी बारी आती है, ओके, तो आप क्या करेंगे, आप उसको वैक्सीन लगा लेंगे, ओके। तो ये जो है बचने का नियम है, okay. Stay safe in your home, okay, आप अपने घर में सेफ रहिए, ओके, ये भी लिख सकते हैं फोर्थ में। फिफ्थ में आप लिख सकते हैं wash your hands, eyes, mouth, face with soap और, uh, और सैनिटाइजर। अपना हाथ जो है, अपना हाथ, मुंह, चेहरा, फेस, नाच, नाच, नोज कह सकते हैं, नाक जो है उसको आपको धोना है सोप से, या सोप से कर सकते हैं या सैनिटाइजर से, साबुन या सैनिटाइजर से आप अगर साफ करेंगे, ओके, धोते रहेंगे रेगुलरली, अगर धोते रहेंगे, wash your hands regularly, wash your face regularly with soap और सैनिटाइजर। तो इसमें फोर्थ नंबर में लिखेंगे। फिफ्थ में लिखेंगे अवॉइड टचिंग योर आईज, आपको है टच भी नहीं करना अपने फेस को, avoid touching your eyes, mouth, face. Okay, next में टेक हाइजेनिक फूड, आप जो है हाइजेनिक फूड ले सकते हैं, अगर उससे जो होगा आपके, आपका इम्यून सिस्टम को बढ़ाएगा, तो इससे आपको Corona Virus जो है नहीं हो सकता है प्रिवेंशन के रूप में। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कि Covid-19 से अगर, से अगर आपका Covid-19 जो है पूछा जाता है ऐसे में, यानी आप किसी भी बोर्ड के स्टे-, किसी भी स्टेट के किसी भी बोर्ड के जो है स्टूडेंट हैं, ओके, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक बार जो है आप इसकी, इसको स्क्रीनशॉट ले, ले लीजिए और दो चार बार देख लीजिएगा तो याद हो जाएगा। ओके, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, अच्छा लगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you, keep you, keep watching my all videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।